हमारा प्रोसेस चल रहा है, कुछ सीटें डिक्लेयर हुई हैं और अब लगातार डिक्लेयर होती जाएंगी। सारा स्क्रीनिंग कमेटी का काम, आ जाओ आप इधर, स्क्रीनिंग कमेटी का काम चल रहा है, अलग अलग राज्यों की स्क्रीनिंग कमेटी मिल रही है और उसके बाद जैसे जैसे क्लियर होता है हमारी केंद्रीय चुनाव समिति उस पर विचार करके फिर हमारी सीटें डिक्लेयर करते हैं। नहीं, इकट्ठे करने की बात नहीं है, स्क्रीनिंग कमेटी का एक सिस्टम होता है बैठने का और उसी के तहत हमारा पार्टी का काम चलता है और वो लगातार जारी। अब बस लगातार हो रही हैं, कल भी हैं और भी लगातार मीटिंग चल रही है।
तो कब?
जल्दी होना चाहिए, अब तो समय के मुताबिक लिस्ट क्लियर होती जाएंगी।
क्या लगता है क्या है?
देखो, ये चलती रहेंगी बातें और हमेशा चलती हैं, हर चुनाव में चलती हैं। इस पर जो आखिरी स्टैम्प मोहर लगती है वो हमारे हाई कमांड की सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की लगती है। तो जैसे वहाँ पर होगा मामला सब क्लियर हो जाएगा। नहीं, पीछे हटने की बात नहीं है। ये फैसला जैसा मैंने पहले दिन से कहा, मेरा एक ही स्टैंड है और एक ही स्टेटमेंट है और वही स्टेटमेंट मैं बार बार हर बार बताती हूँ आपको कि लोकसभा की बात है, विधानसभा की बात है, हमारी पार्टी हाई कमांड तय करती है। ये ज़रूर मैंने कहा कि इस बार क्योंकि 4 महीने बाद हमारी विधानसभा की भी आएंगे चुनाव, तो मेरी इच्छा है कि इस बार मैं विधानसभा चुनाव लड़ूं, लेकिन आखिरी फैसला हमेशा हाईकमान का होता है। बेहतरीन कैंडिडेट होंगे, हाईकमान के पास कई ज़रिए होते हैं, जैसे सर्वे भी किए जाते हैं, उनके अलग पर्यवेक्षक होते हैं, तो वो अपनी रिपोर्ट लेकर और बाकी सबकी राय लेकर फिर फैसला उस स्तर पर होता है।
मैडम, जो हरियाणा की लिस्ट है उसमें काफ़ी विलंब हुआ है, गुटबाजी की बात आ रही है सामने।
नहीं, कई राज्य हैं, अभी तो बाकी, अभी तो सिर्फ 39 आई हैं।
नहीं, हरियाणा को लेकर क्या गुटबाजी है जहाँ पहले आप पहले आप वाला सिस्टम चल रहा है?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। देखो, मैंने जैसे कहा, सबसे बातचीत करके स्क्रीनिंग कमेटी अपनी राय भेज देगी ऊपर हमारी केंद्रीय चुनाव समिति को, फिर वहाँ पर फैसला होगा। ये ज़रूर है कि आप मुझे कहते हैं, मैं उनको कहती हूँ, वो उनको कहते हैं, तो ये थोड़ा बहुत तो देखो राजनीति में भी और पार्टी में भी हमेशा चलता है, तो इसका कोई इतना ज़्यादा हम महत्व ना निकालें, ये हमेशा राजनीति का हिस्सा रहता है। लेकिन आखिर में फैसला हाईकमांड कई पहलुओं को देखकर ही करेगा। 9 हैं हमारे पास, हमारा प्रयास होगा, दोनों तरह की बात है। हमारा जो वर्कर है वो भी उत्साहित है और दूसरी बात जो है कि जनता में आज के दिन एक बहुत बड़ी एक लहर है कांग्रेस के प्रति और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। दोनों बातें होती हैं, नेगेटिव भी और पॉजिटिव भी। नेगेटिव है भारतीय जनता पार्टी की जुमलेबाजी के खिलाफ। 10 साल का जो इनका शासन कहें या कुशासन कहें, कुछ कहें, गैर जो ये नीति रही इनकी, जन विरोधी नीति रही है, उसके खिलाफ लोगों में एक बहुत भारी नाराज़गी है। और जुमलेबाजी और खोखली बातें ये तो भारतीय जनता पार्टी करती है। आप याद कर लीजिए, पिछला हमारा विधानसभा का चुनाव था, उस समय 75 पार भी कहते थे, ये 40 पर आकर सिमट गए। तो ये तो नारे वारे देना इनका काम है, तो उससे लोग कोई ज़्यादा प्रभावित नहीं होते। लोकसभा की पूरी तैयारी है, बल्कि हमने तो पहले से ही हमारे लोगों ने कमेटियां ये वो सब कुछ बनाना पहले से ही शुरू कर दिया था। ये तो अब की बात थोड़ा ही है, ये तो पहले से ही काम हमारे होते रहे।
हाईकमान का आता है तो कुमारी शैलजा लड़ेगी चुनाव लोकसभा।
हाई कमान का जो फैसला होगा, अगर वो कहेंगे लड़ो तो लड़ेंगे, अगर वो कुछ और कहेंगे तो कुछ और। लेकिन देखो, पार्टी के सिपाही हैं हम, यहीं पे रहना है और यहीं लोगों के बीच में रहेंगे, लोगों के बीच में काम करते हैं। जब जीत नहीं भी पाए उसके बावजूद हम तो यहीं पे रहे थे, हम कहाँ गए?
नहीं सिरसा।
मुद्दे बहुत हैं। देखो, आज के दिन बेरोज़गारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, इनकी जुमलेबाजी का मुद्दा है, तरह तरह की बातें। अब फिर से वो जुमलेबाजी शुरू हो गई, कभी गारंटी ले आते हैं, कोई गारंटी पिछले वायदे थे वो कोई पूरे हुए नहीं, तो ये नई नई बातें लेकर आते हैं। लेकिन अब ये काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ सकती। इस बार लोगों ने इनकी असलियत जान ली है। देखो, उनके कहने से कुछ नहीं। आप मुझे ये बताइए कि प्रधानमंत्री जी क्यों वाराणसी गए? जो नेता होते हैं, पार्टी फैसला करती है कि हमारे नेता कहाँ से चुनाव लड़ेंगे। हमारी पार्टी ने फैसला किया, पिछली बार वायनाड से राहुल जी चुनाव लड़े और इस बार फिर पार्टी का फैसला रहा है कि वो वायनाड से चुनाव लड़े। बीजेपी कौन सी इकट्ठी हो जाती है, ये कौन से इकट्ठे हैं? अब देख लो इनके नेताओं को, कोई दक्षिण, कोई उत्तर, कोई पूरब, कोई पश्चिम।